हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं Bhuwan Taragi the law talks में फिर एक बार आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम एक छोटी सी नोटिफिकेशन जो कि सभी NBFC कंपनीज के लिए एप्लीकेबल है उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। तो फ्रेंड्स, ये जो नोटिफिकेशन है ये बेहद इंपॉर्टेंट है। 2 जनवरी 2024 को ये नोटिफिकेशन आई है और RBI ने एक नया centralise information management system develop किया है, जिसको एग्जिस्टिंग, जो कि एग्जिस्टिंग हमारा सिस्टम होता था Xbrl सिस्टम, जो हम रिपोर्ट RBI के अंदर सबमिट करते थे, जितनी भी NBFC कंपनीज होती थी उनको D N B S one, D N B S three, four A, four B और कैटेगरी बी के लिए जो D N B S two या dnbs-13 ये सब returns होती थी वो Xbrl सिस्टम में सबमिट करनी होती थी। लेकिन अब RBI ने एक नया सिस्टम डेवलप किया है जिसे CIMS पोर्टल या platform का नाम दिया गया है। तो फ्रेंड्स, अभी जो 31 दिसंबर के बाद जितनी भी returns जो ड्यू होगी उनको दोनों पोर्टल पे आपको सबमिट करना है। मतलब Xbrl पोर्टल पे भी आपको सबमिट करना है वो returns को, और CIMS लाइव जो पोर्टल है उस पर भी आपको ये return सबमिट करनी है, तभी आप कंप्लायंट कंपनी माने जाएंगे फ्रेंड्स। तो ध्यान से आपको दोनों जगह पर अपनी returns को सबमिट करनी है, जो Xbrl पोर्टल एग्जिस्टिंग है उसमें भी और जो नया पोर्टल इन्होंने बनाया है उसमें भी आपको ये returns सबमिट करनी है। लेकिन लेटर ऑन ये Xbrl वाले को बंद कर देंगे और केवल CIMS लाइव वाला जो पोर्टल रहेगा वो ही एक्टिव रहेगा फ्रेंड्स। अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप ये हेल्प डेस्क पर भी अपनी मेल्स भेज सकते हैं या फिर इन पर कॉल कर सकते हैं इन नंबर्स पर। तो एक्चुअली फ्रेंड्स, कुछ टाइम पहले, मतलब एक दो महीने पहले ही RBI ने CIMS के लिए कंपनीज को मेल भेजना शुरू कर दिया था और जो एडमिन कंपनी बनाना चाहती है, यूज़र वन और यूज़र टू बनाना चाहती है, दो यूज़र के लिए उन्होंने डेटा कलेक्ट किया था। मतलब जो भी डायरेक्टर्स हैं या फिर कोई भी अथोराइज पर्सन है उसका मेल आईडी और मोबाइल नंबर उन्होंने लिया था कि किसको आपको एडमिन बनाना है, एडमिन वन और एडमिन टू। और RBI के जो पर्सनल हैं वो ही आपको यूज़र आईडी बनाकर दे रहे हैं। केवल आपको क्या करना है, लाइव पोर्टल पर जाकर लॉगिन करना है फ्रेंड्स। उसके बाद आप अपनी returns फाइल कर सकते हो। दिसंबर बाद की जो भी आपकी फाइलिंग ड्यू है तो ड्यू होती है, दोनों पोर्टल पे करनी है आपको, Xbrl पे भी करनी है और CIMS पोर्टल पर भी करनी है। तो आशा करता हूँ आज की इस इन्फॉर्मेशन से आपको फ़ायदा होगा। अगर आपको कुछ भी डाउट होता है या फिर आपको प्रॉब्लम होती है CIMS पोर्टल में रजिस्टर करने के लिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। फिर मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो के साथ। तब तक आप स्वस्थ रहे, सुरक्षित रहे। जय हिंद, बाय बाय।